Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। B A B S C B com प्रथम सेमेस्टर co-curricular course का ये पेपर है, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय का। ये केवल बालिकाओं वाला जो पेपर होता है, यानी कि ओनली फॉर फीमेल्स के लिए, तो उसी पेपर को मैं आज सॉल्व करवाऊंगा। अभी पेपर हुआ है आज ही और मेरे पास पेपर आया। आपको बता दूं ये पेपर जो है खुद मैंने इसकी फ़ोटो खींच करके और पूरा व्यवस्थित करा है, तो आप देखिए कितना बढ़िया तरीके से आपको दिखेगा, एकदम से स्पष्ट दिखेगा। तो ऐसे ही आप लोग भी फ़ोटो खींच करके जब पीडीएफ बना करके भेजें तो स्पष्ट भेजें तो बड़ा अच्छा लगता है फिर पढ़ाने में और आपको देखने में भी अच्छा लगता है। तो food nutrition and hygiene का ये पेपर है, खाद्य पोषण और स्वच्छता का बहुविकल्पीय पेपर होता है। तो आज की वीडियो के माध्यम से हम हंड्रेड ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे। कल जो बॉयज़ वाली परीक्षा है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तो इस वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देख लीजिएगा। और जो पेपर दे करके हमारी छात्राएं आई हैं वो आप चेक कर लें कि आपका कौन कौन सा प्रश्न सही था। ठीक है, बढ़िया प्रश्न पूछा गया था, बहुत ही सरल पेपर आया था। अगर आप लोगों ने मेरा कोई एक model paper देखा होगा, कोई भी एक model paper अगर आपने देखा होगा, निश्चित तौर पर आपके वहीं से सारे के सारे प्रश्न पूछे गए हैं। कहीं से और कुछ पढ़ने की आपको आवश्यकता नहीं थी, सब के सब प्रश्न हमारे द्वारा बताए गए model paper से ही आए हैं। ठीक है, चलिए पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्या आ चुका है? विश्व मोटा अनाज वर्ष। देखिए वर्ल्ड मिलेट ईयर is, यानी कि विश्व मोटा अनाज वर्ष, इसको मैंने नहीं बताया था, ये नया प्रश्न है क्योंकि ये अभी जो है दो हज़ार तेईस को घोषित किया गया है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो इसको मैंने नहीं बताया था। संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा दो हज़ार तेईस को विश्व मोटा अनाज वर्ष घोषित किया गया है। तो ये अभी हाल फिलहाल का क्वेश्चन है, पूछ लिया गया है। बाकी सारे के सारे प्रश्न आप देखेंगे बताए गए model paper से ही आई हुई हैं। अगला प्रश्न है which is not important in meal planning, यानी कि आहार आयोजन में क्या महत्वपूर्ण नहीं है इनमें से। साप्ताहिक चार्ट महत्वपूर्ण होता है, रोगी की रुचि क्या है, क्या खाना चाह रहा है वो, उस, उसको उसको भी ध्यान देना होता है। संतुलित आहार को भी ध्यान देना होता है। गृह संरचना उतना इंपॉर्टेंट नहीं होती है आहार आयोजन करने में। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। घर कैसा है, स्ट्रक्चर ऑफ हाउस, ये डिपेंड नहीं करता है। हाँ, बजट अगर होता या शरीर की आर्थिक स्थिति होती, मतलब कि घर की आर्थिक स्थिति होती, तो मैं बता देता कि हाँ वो भी होगा, लेकिन ये प्रश्न मैंने बताया था तो सी ऑप्शन उसको बिल्कुल करेक्ट था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखेंगे main factor affecting meal planning is, आहार योजना को कौन सा कारक प्रभावित करता है। देखिए आयु भी प्रभावित करता है, धर्म भी प्रभावित करता है और व्यवसाय भी प्रभावित करता है, यानी ये ये तीनों प्रभावित करते हैं, जबकि प्रतिष्ठा नहीं प्रभावित करती है। तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, D option in this question. ये इस प्रश्न में आप देखेंगे जो प्रतिष्ठा है यही सही नहीं है, ठीक है, यानी कि इस क्वेश्चन के हिसाब से ये सही है, ये कारक प्रभावित नहीं करता, बाकी तीनों करते हैं।
चौथा क्वेश्चन आप देखेंगे, repair of body tissue is a function of, यानी कि शरीर के ऊतकों के मरम्मत का कार्य कौन करता है? आप सभी को पता होगा शरीर के ऊतकों की मरम्मत का काम कौन करता है, फटाफट से आप बताएंगे। बिल्कुल कौन करता है भाई बताएं, प्रोटीन के द्वारा होता है। बहुत बढ़िया, option number B correct answer हो जाएगा, सभी लोगों ने बी लगाया था। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, पांचवा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। For proper proper utilization of protein in the in the body dash is requirement is sufficient amount. शरीर में प्रोटीन के उचित पोषण के लिए uh, क्या मतलब कि कौन सा चीज़ पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए? तो विटामिन डी जो है पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए, क्योंकि विटामिन डी भी शरीर के उचित पोषण के लिए या उसके हेल्दी के लिए इंपॉर्टेंट होती है, ये बात ध्यान रखेंगे। ओके, आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। Wet and dry are types of, आर्द्र और शुष्क प्रकार है। आर्द्र और शुष्क की अगर बात करें तो आर्द्र और शुष्क प्रकार का क्या होता है? विटामिन, बिल्कुल विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी होता है, तो B one, vitamin B one जो है, ये जो रोग होता है आपका विटामिन बी वन की कमी से होता है बेरी बेरी। तो बेरी बेरी एक होता है आर्द्र बेरी बेरी रोग, एक होता है शुष्क बेरी बेरी, यानी कि एक वेट बेरी बेरी रोग और एक ड्राई बेरी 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 रोग होता है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट था, ये बात ध्यान रखेंगे। रिकेट्स जो है आपका विटामिन डी की कमी से होता है, स्कर्वी विटामिन सी की कमी से होती है। ये सब मैंने खूब आपको बताया है और बहुत सारे प्रश्न आपके विटामिन से आए हैं। अगला प्रश्न है, low sodium diet is given in, निम्न में से कौन मतलब कि सोडियम युक्त आहार दिया जाता है किस उसमें, किस रोग में, उक्त उच्च रक्तचाप में या फिर पे, पेप्टिक अल्सर में या दस्त में या मधुमेह में। तो सोडियम युक्त आहार जो दिया जाता है ये हाई ब्लड प्रेशर में यानी कि हाइपरटेंशन में देते हैं। ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उच्च रक्तचाप में, A option is right answer. आठवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, body stores carbohydrates in the form of, यानी शरीर कार्बोहाइड्रेट को इस रूप में भंडारित करता है, तो ग्लाइकोजन के रूप में भंडारित करता है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। नौवां नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, भोजन के प्राकृतिक रूप में उपस्थित सबसे अधिक मीठा कार्बोहाइड्रेट है, sweetest carbohydrate present in food nutrition, मतलब कि नेचुरली बताएं, सॉरी। तो भोजन में प्राकृतिक रूप से उपस्थित सबसे अधिक मीठा कार्बोहाइड्रेट इनमें से कौन सा है? आप सभी को पता होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा नौवे का, बिल्कुल fructose right answer, option number B correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था दसवां नंबर की किसकी प्रोटीन, मतलब कि यहाँ पर क्या भरा जाएगा, डैश की प्रोटीन का जैविक मूल्य सबसे अधिक होता है, किनोवा, मछली, अंडा। देखिए प्रोटीन का जैविक मूल्य की बात की गई, वैसे अगर यहाँ पर जैविक मूल्य ना होता प्रोटीन के बारे में तो यहाँ पर आपका सोयाबीन लग जाता, लेकिन सोयाबीन यहाँ पर इसलिए नहीं लगेगा क्योंकि जैविक मूल्य की बात कर रहा है। तो जैविक मूल्य मतलब कि जो है अंडा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, अंडा इज राइट आंसर। प्रोटीन का, का जो जैविक मूल्य का सबसे अधिक है उसमें अंडे में पाया जाता है। अगर वानस्पतिक पूछता तो आप सोयाबीन लगा देते, ठीक है, सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को फैलने वाली बीमारी को क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं संक्रामक रोग। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, संक्रामक रोग इज राइट आंसर। ग्यारहवें का option number A correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका बारहवां number, vitamin C is found in which of the following vitamin. निम्नलिखित में से किसमें विटामिन सी मिलता है? देखिए आपको बता दूं कि नींबू जो होता है खट्टे पदार्थों में विटामिन सी पाया जाता है, दूध में आपका विटामिन सी नहीं पाया जाता, ये बात ध्यान रखिए, मैंने कई बार आपको बताया था। और ये प्रश्न देखें लगातार पूछा जा रहा है, एक भी प्रश्न आपका मतलब कि एक दो प्रश्न को छोड़ दें तो सारे के सारे प्रश्न हमारे द्वारा बताए गए model paper से ही आए हुए हैं और आप लोग बहुत ही आसान तरीके से पेपर किए होंगे, मज़ा आया होगा आपको। देखिए which one is rich in vitamin A, vitamin A निम्न में से किसमें पाया जाता है? देखिए इनमें से अगर बात करें विटामिन ए जो पाया जाता है वो पाया जाता है पपाया में, पपीता में, इनमें से, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, चौदह नंबर प्रश्न है, lactose is also called milk sugar found in. Lactose को दुग्ध शर्करा कहते हैं जो पाई जाती है किसमें? दूध में पाई जाती है लैक्टोज शर्करा। Option number C correct answer होगा। पंद्रहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, name one vegetables which provide a lot of rough. बताएं निम्न में से कौन सी सब्जी या मतलब कौन सी सब्जी में आहारीय रेशे अधिक होते हैं? तो पत्ता गोभी में आहारीय रेशे होते हैं। देखिए नींबू आपका फल है, गेहूं और मैदा अनाज होते हैं, पत्ता गोभी आपकी सब्जी है, वैसे आपको यहाँ पर पता कर लेना चाहिए था, तो इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका सोलहवां नंबर प्रश्न है, under nutrition is caused by, यानी कि कुपोषण का कारण क्या है? बताएं कुपोषण का कारण क्या है? असंतुलित आहार, बिल्कुल, गरीबी और भोज्य संबंधी सूचनाओं की कमी, ये सभी ऑप्शन नंबर डी लगा देंगे, ऑल ऑफ the above. अगला प्रश्न आपसे सत्तरवां नंबर पूछा गया था, प्रश्न है निम्न पोषक तत्व हैं इनमें से प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा तीनों पोषक तत्व हैं, ठीक है। Option number D correct answer हो जाएगा, all of the above is right answer. अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखेंगे। अठारहवां नंबर क्वेश्चन है, बताएं आयरन डिफिशियंसी लीड्स टू, लौह तत्व की कमी से कौन सा रोग होता है? लौह तत्व की कमी से या आयरन की कमी से एनीमिया यानी कि रक्त अल्पता रोग हो जाता है। Option number A correct answer हो जाएगा। कई बार मैंने इसको समझाया था और इंपॉर्टेंट बताया था कि आपकी परीक्षा में आएगा। बॉयज़ वालों आप इन प्रश्नों को बहुत ध्यान से सुन लीजिएगा, आपकी परीक्षा में यही प्रश्न भी आ सकते हैं। और बाकी अगर model paper हमारे आप देखे होंगे तो निश्चित तौर पर आप चिंता ना करें, जाएं ऐसे ही आपको सरल सरल पेपर मिलेंगे कल, ठीक है। अगला प्रश्न, घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? बताएं। घेंघा रोग जो होता है किसकी कमी से होता है? आयोडीन की कमी से होता है, कई बार मैंने समझाया, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर था। बीसवां नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, प्रोटीन की कमी से होने वाला रोग, प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? देखिए विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है, विटामिन बी की कमी से आपका बेरी बेरी होता है, विटामिन ए की कमी से आपका रतौंधी होता है, क्वाशियोरकर रोग जो होता है प्रोटीन की कमी से होने वाला रोग है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, scurvy occurs due to deficiency, बताएं डिफिशियंसी आप स्कर्वी किसकी कमी से होता है? स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बाईस नंबर आप देखेंगे प्रश्न, निम्न में से किसमें लौह तत्व की अधिकता होती है? लौह तत्व की अधिकता आपकी पालक में होती है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, स्पिंच, स्पिनेच, ठीक है।
स्पिनच। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। रतौंधी किसकी कमी से होता है? Night blindness is, night blindness किससे होता है? विटामिन ए से रतौंधी, आप सभी को पता होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, विटामिन डी की कमी से कौन सा रिकेट्स रोग होता है? विटामिन ई की कमी से प्रजनन क्षमता में कमी होती है, विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता। आप जितने विटामिन की कमी से मैंने रोगों के बारे में आपको बताया था, सारे के सारे प्रश्न आपके आए हुए हैं। तो आप बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब मज़ा आ रहा होगा आपको पेपर देने में, मज़ा आ रहा था ना? तो ऐसे आप जिनकी परीक्षा अभी नहीं हुई है जिन विश्वविद्यालय की, सोच रहे हैं कि कैसे पेपर आएंगे, तो आप model paper को हमारे mahasangram वीडियो को देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में वीडियोज़ हैं, वहीं सारे प्रश्न आने वाले हैं। आप ये क्वेश्चन पेपर दो तीन विश्वविद्यालय के मैंने सॉल्व कराए हैं, तो उनको भी आप देख डालिएगा कि कैसे पेपर आते हैं, ठीक है। आगे देखेंगे अगला प्रश्न चौबीस नंबर, अस्थियों के निर्माण के लिए पोषक किस पोषक तत्व की आवश्यकता होती है बताएंगे। अस्थियों के पोष कि मतलब अस्थियों के निर्माण के लिए किस पोषक तत्व की आवश्यकता होती है? तो किसकी होती है? कैल्शियम की आवश्यकता होती है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, पच्चीस नंबर प्रश्न था, किस माह को पोषण माह के रूप में जानते हैं? तो सितंबर माह को पोषण माह के रूप में जानते हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। छब्बीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, निम्न में से कौन ऊर्जा देता है बताएं। ऊर्जा कौन देता है, फटाफट से आप बताएंगे। देखिए विटामिन ऊर्जा नहीं देता, और कैल्शियम और जिंक ये सब क्या है? कैल्शियम और जिंक ये सब खनिज तत्व हैं। विटामिन आपका जो है सुरक्षात्मक, ये तीनों आपके सुरक्षात्मक पौष्टिक तत्व हैं, जबकि वसा जो है ये ऊर्जा देता है। एक ग्राम वसा में कितनी ऊर्जा होती है? एक ग्राम वसा में नौ कैलोरी ऊर्जा मिलती है, ये बात ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, निम्न में से कौन प्रोटीन का सर्वोत्तम स्रोत है? प्रोटीन का सर्वोत्तम स्रोत, अब यहाँ पर प्रोटीन का सर्वोत्तम स्रोत पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर इसका डी सोयाबीन होगा। लेकिन जो वो प्रश्न था उसमें आपसे क्या पूछा गया था? प्राणी मतलब उसमें आपसे क्या पूछा गया था? उसमें जैविक तत्व पूछा गया था, ठीक है, तो उसमें आपका अंडा हो गया था। Clear, D option correct answer हो जाएगा। वैसे मछली में भी प्रोटीन पाई जाती है, लेकिन अंडा में मछली से ज़्यादा पाई जाती है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सूर्य की किरणों से प्राप्त होता है विटामिन डी, आप सभी को पता होगा, D option is right answer. अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, प्रश्न है एक ग्राम वसा से मिलती है, क्या मिलती है? एक ग्राम वसा से कितनी ऊर्जा मिलती है भाई? एक ग्राम वसा से कितनी ऊर्जा मिलती है? बढ़िया प्रश्न है। तो एक ग्राम वसा से नौ कैलोरी ऊर्जा मिलती है, मैंने आपको बताया था नौ कैलोरी ऊर्जा। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, निम्न में से कौन सी मतलब कौन विटामिन सी का उत्तम स्रोत है? विटामिन सी का उत्तम स्रोत देखेंगे खट्टे पदार्थों में आंवला, इसमें खट्टा पदार्थ है, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है इकतीस number, how much water should a man drink per day, यानी प्रतिदिन कितना पानी पीना चाहिए? तो लगभग और लगभग आप देखेंगे छः से आठ गिलास पानी मैंने आपको बताया था, करेक्ट आंसर सी होगा इसका। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है बत्तीस नंबर प्रश्न, मुंह में किस पौष्टिक तत्व का पाचन शुरू हो जाता है? तो मुंह से ही कार्बोहाइड्रेट यानी कार्बोज का पाचन शुरू हो जाता है। Option number A correct answer था इसका। तैंतीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, दालों में सबसे अधिक क्या मिलता है? दालों में सबसे अधिक क्या मिलता है? दालों में सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। इंपॉर्टेंट प्रश्न चौंतीस नंबर, शरीर के लिए नियामक पदार्थ कौन से हैं? नियामक पदार्थ की अगर बात की जाए, देखिए इनमें से विटामिन्स और खनिज तत्व जो हैं ये दोनों आपके सुरक्षात्मक तत्व हैं। कार्बोहाइड्रेट आपका क्या करता है, ये ऊर्जा देने वाला तत्व है, ठीक है। जबकि अगर बात की जाए नियामक पदार्थ की तो जल जो होता है वो नियामक पदार्थ में आप रख सकते हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। अगला प्रश्न, बाकी नियामक पदार्थ में अगर प्रोटीन देता तो मैं प्रोटीन लगा देता। अगला क्वेश्चन है, which one is not good for health, स्वास्थ्य के लिए कौन सा सही नहीं है इनमें से? देखिए ताज़े फलों का रस, मछली और पनीर, ये सब आप ले सकते हैं। शर्करा ज़्यादा नहीं लेना चाहिए, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है छत्तीस नंबर, आपके आहार का आधा भाग होना चाहिए अनाज और सब्जियों का, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? World health day is celebrated on, तो मनाया जाता है कितने दिन को? सात अप्रैल को, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, निम्न में से कौन मतलब किससे विटामिन ए मिलता है? देखें पीले फलों में विटामिन ए पाया जाता है, येलो फ्रूट, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है उनतालीस नंबर प्रश्न है, स्वास्थ्य की दृष्टि से स्वस्थ दृष्टि के लिए कौन सा पोषक तत्व आवश्यक होता है? तो स्वस्थ दृष्टि यानी देखने के लिए यहाँ पर देखें which nutrients is most important for healthy vision, इसके लिए होता है विटामिन ए की आवश्यकता, डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, देखें निम्न में से कौन सा तत्व सुरक्षात्मक पोषक तत्व होता है? देखिए सुरक्षात्मक पोषक तत्व में आपका खनिज लवण और विटामिन आता है, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिनरल्स एंड विटामिन। इकतालीस नंबर क्वेश्चन आप देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए है। इनमें से कौन सा शिशुओं के लिए मुख्य भोजन है बताएँ? शिशुओं के लिए मुख्य भोजन आपका मिल्क होता है, दूध, option number C correct answer होगा। कैल्शियम का प्रमुख कैल्शियम का प्रमुख स्रोत दूध में सबसे ज़्यादा कैल्शियम पाया जाता है, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, वसायुक्त भोज्य पदार्थ है बताएँ। High fat content content food is, वसायुक्त भोज्य पदार्थ है बताएँ, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। वसा किसमें पाई जाती है ज़्यादातर? देखिए मक्खन में वसा पाई जाती है भरपूर मात्रा में, तो हाई फैट आपसे पूछा जा रहा है तो वसा में तो पाई ही जाती है, लेकिन इसके अलावा पनीर में भी आप जितने भी डेयरी प्रोडक्ट होते हैं उसमें वसा पाई जाती है, तो पनीर में भी वसा मिल जाती है, ठीक है, और सोयाबीन ऑयल में भी वसा मिल जाती है, तो ऑप्शन नंबर डी इसमें लगा सकते हैं, डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, D option is right answer. अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, खट्टे फल उत्तम स्रोत होते हैं किसके? विटामिन सी के, option number B correct answer होगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, प्रश्न है निम्न में से कौन सा वसा में घुलनशील विटामिन नहीं है? देखिए vitamin K, vitamin A, vitamin D मैंने आपको सूत्र बताया था, तो ये के और एक और बच रहा आपका विटामिन ई, तीन विटामिन चार विटामिन ऐसे हैं जो वसा में घुलनशील है, बाकी सारे विटामिन यानी बी और सी जल में घुलनशील है, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा, विटामिन सी जल में घुलनशील है, वसा में नहीं है। अगला प्रश्न छियालीस नंबर, प्रोटीन किसके मिलने से बनते हैं? एमिनो एसिड के मिलने से बनते हैं, option number B correct answer होगा। अगला प्रश्न, जल में विलय विटामिन कौन से हैं? देखिए विटामिन बी और सी जल में घुलनशील है, ए और बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, C option is right answer सैंतालीस का।
तो ऐसे प्रश्न बहुत ही सरल सरल प्रश्न आपसे पूछे गए थे और बहुत ही आसान तरीके से आपका पेपर हुआ होगा, मज़ा आ रहा होगा आपको। बहुत बढ़िया, आगे देखेंगे। एक स्वस्थ सामान्य व्यक्ति के शरीर का तापमान कितना होता है? ये मैंने आपको बताया था 98.6 फ़ारेनहाइट, 98.6 फ़ारेनहाइट मैंने आपको बताया था। यहाँ पर 98 8 लिखा, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ठीक है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, क्या कह रहे हैं 90, अ, मैंने क्या बताया था 90, ये 99 तो नहीं होगा, 97 भी नहीं होगा, 98 पॉइंट क्या था, 98.6 फ़ारेनहाइट, या अगर इसको आप जो है, अ, सेल्सियस में देखें तो 37 डिग्री सेल्सियस लगभग तापमान होता है एक स्वस्थ सामान्य व्यक्ति के शरीर का, ठीक है। तो अगर यहाँ पर 6 लिखा हुआ है यानी कि अट्ठानवे दशमलव छः, तो ये 4 वाला भी काट दो, यानी ऑप्शन नंबर इसका डी लगा सकते हैं, करेक्ट आंसर हो जाएगा। D option is right answer, अट्ठानबे दशमलव एट एट फ़ारेनहाइट, क्लियर, ये करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। ओके, आपका देखिए यहाँ पर 6 है 98.6, लेकिन जो यूनिवर्सिटी मानेगी वो डी वाला मानेगी, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, रक्त का थक्का जमाने के लिए कौन सा विटामिन सहयोगी होता है? तो विटामिन के, बिल्कुल सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, गर्भावस्था में कितने माह होते हैं? 9 महीने होते हैं, बिल्कुल बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी को पता होगा ये चीज़ें। अगला प्रश्न है, लौह तत्व प्रचुर मात्रा में किसमें पाया जाता है? लौह तत्व आप देखेंगे नींबू में नहीं पाया जाता, संतरे में भी नहीं, गुल गुजबेरी में भी नहीं। आप ये देखेंगे जो पाया जाता है लौह तत्व प्रचुर मात्रा में यकृत में, लीवर में आपको मिल जाएगा। तो इसका इक्यावन नंबर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इक्यावन नंबर का option number D correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जन्म के समय नवजात शिशु का भार कितना होता है? जन्म के समय नवजात शिशु का भार ढाई किलोग्राम के आसपास, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है तिरपन नंबर, कोलेस्ट्रम क्या है? कोलेस्ट्रम प्रथम स्तन दूध होता है, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है चौवन नंबर पूछा गया था, कुपोषण के कारण होने वाला रोग कौन सा है? क्वासियोरकर और मैरास्मस मैंने आपको बताया था, option number A correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पचपन नंबर, निम्न में कौन पोषक तत्व है बताएँ? पोषक तत्व इनमें से कौन सा है? प्रोटीन, खनिज, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन और खनिज लवण, ये सब पोषक तत्व होते हैं, ऑप्शन नंबर डी लगा देंगे, D option is right answer. अगला क्वेश्चन है छप्पन नंबर, अच्छा स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए क्या आवश्यक है बताएँ? Which, which one is required for good health बताएँ? दूध, सब्जियां, मछली या संतुलित आहार। देखिए अच्छा स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए संतुलित आहार की आवश्यकता होती है, balance diet, option number D correct answer होगा। अगला प्रश्न है, which one provide energy immediately, हमें सबसे शीघ्र ऊर्जा कौन देता है? ग्लूकोज देता है, इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है सुक्रोज, अट्ठावन नंबर प्रश्न है, sucrose is present in, sucrose की प्राप्ति का साधन जो है गन्नों में, गन्ने के रसों में, चुकंदर के रस में, पके फलों में आपको सुक्रोज मिल जाएगा, ऑप्शन नंबर डी लगा देंगे, all of the above. Next question, तो अट्ठावन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? D option is right answer. आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, उनसठ नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया, वसा की अधिकता से कौन सा रोग हो जाता है? वसा की अधिकता से ओबेसिटी यानी मोटापा रोग हो जाता है, इसका एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। प्रश्न है, वानस्पतिक भोज्य पदार्थों से प्राप्त प्रोटीन कहलाती है। तो वानस्पतिक भोज्य पदार्थों से प्राप्त प्रोटीन को क्या बोलते हैं? वानस्पतिक प्रोटीन, ठीक है। और प्राणिज भोज्य पदार्थों से प्राप्त होने वाले को प्राणिज प्रोटीन, ये मैंने आपको बताया था। इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न इकसठ नंबर क्वेश्चन है, which one is found in highest among in egg? अंडे में सबसे अधिक मात्रा में क्या पाया जाता है? तो अंडे में सबसे अधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है, इनमें से ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, बासठ नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, सोयाबीन में सबसे अधिक पाया जाता है, बताएं सोयाबीन में सबसे अधिक क्या पाया जाता है? बताएं, प्रोटीन, कार्बोज, वसा, खनिज लवण। तो सोयाबीन में सबसे अधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका। तिरसठ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, निम्न में से वानस्पतिक जगत से प्रो, प्रोटीन प्राप्ति का सर्वोत्तम साधन क्या है? बताएं। वानस्पतिक जगत की अगर बात करेगा तो सोयाबीन जो है वानस्पतिक जगत का सबसे अच्छा स्रोत माना जा सकता है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सोयाबीन इज राइट आंसर. अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सोडियम प्राप्ति का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? नमक, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, पैंसठ नंबर आप देखेंगे, विटामिन शब्द की खोज किसने करी थी? बहुत बार मैंने सुना कि कमेंट जब लोग करते हैं, मैं आपको बताता हूं कि विटामिन के की खोज उन्नीस सौ चौंतीस में हुई थी, ठीक है, और उन्नीस सौ उनतीस में, दो में डिबेट है। लेकिन आप लोग लगातार कमेंट करते सर जी विटामिन की खोज उन्नीस सौ किस में हुई थी? बारह में हुई थी। विटामिन की खोज 1912 में हुई थी, विटामिन के की खोज अगर बात करें तो 1934 में हुई थी, ये बात ध्यान रखेंगे, ठीक है। उन्नीस सौ उनतीस भी कहीं कहीं पर मिलेगा, कहीं कहीं पर उन्नीस सौ चौंतीस मिलेगा आपको। उन्नीस सौ चौंतीस ज़्यादा सही है क्योंकि व्यवस्थित रूप से हुआ होगा, और उन्नीस सौ उनतीस में एक छिटपुट तरीके से हुआ होगा, ये बात ध्यान रखेंगे, क्लियर। तो 1912 ईस्वी में किसकी खोज हुई थी? विटामिन की खोज हुई थी, केवल विटामिन की। विटामिन कई होते हैं, vitamin A B C D E. तो ये कमेंट जब आप करते हो तो फिर थोड़ा डिस्टरबेंस हो जाता है कि क्या है। मैंने फिर चेक किया कि भाई कहाँ पर दिक्कत हो रही है। 1912 में कश्मीर जो कसीमेर फंक है उनके द्वारा विटामिन की खोज करी गई थी। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे इस बात को। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, नेत्र ज्योति के लिए कौन सा विटामिन जिम्मेदार है? नेत्र ज्योति के लिए बिल्कुल आप सभी को पता होगा, विटामिन जो है वो विटामिन ए जिम्मेदार होता है। रतौंधी चूँकि विटामिन ए की कमी से होती है तो नेत्र ज्योति के लिए विटामिन ए जो होता है वो जिम्मेदार है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न सड़सठ नंबर क्वेश्चन है, बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी होता है, ठीक है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी, विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता, विटामिन ई की कमी से प्रजनन क्षमता कम होती है। तो ये सब प्रश्न बड़ा इंपॉर्टेंट था।
देखिए अड़सठ नंबर प्रश्न है, प्रजनन शक्ति की में कमी किस विटामिन की कमी से होता है? तो किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन ई की कमी से होता है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, उनहत्तर नंबर है, जल में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? विटामिन ए, विटामिन डी और विटामिन के, ये आपके वसा में घुलनशील हैं। विटामिन बी और सी आपके जल में घुलनशील हैं। ऑप्शन नंबर इसका बी लगा देंगे, करेक्ट आंसर हो जाएगा। सत्तर नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, which one is deficient in in vitamin C, यानी कि विटामिन सी किस खाद्य पदार्थ में नहीं पाया जाता? तो दूध में विटामिन सी नहीं पाया जाता। दूध एक ऐसा मतलब कि विटामिन सी एक ऐसा मात्र पौष्टिक तत्व है जो कि केवल विटामिन मतलब कि दूध में नहीं पाया जाता विटामिन सी, बाकी सारे के सारे तत्व दूध में पाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। मिल्क में विटामिन सी नहीं पाया जाता और इसको मैंने चिल्ला चिल्ला करके आपको कई बार समझाया है। क्लियर? आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। प्रश्न है कौन सा विटामिन रक्त जमने में सहायक होता है? तो ये कई बार मैंने आपको बताया, विटामिन ए जो होता है, सॉरी विटामिन के जो होता है वो रक्त का थक्का बनने में एक प्रकार से सहायक होता है। विटामिन सी से स्कर्वी, विटामिन ए से रतौंधी, विटामिन ई से प्रजनन क्षमता में कमी, ये सब खूब मैंने आपको बताया था। हर क्वेश्चन पेपर में मैंने इन प्रश्नों को रखा, चूंकि ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। हमारे शरीर में जल का भाग मैंने बताया सत्तर से पचहत्तर, मतलब पैंसठ से सत्तर, बिल्कुल option number C correct answer होगा। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है, अस्थियों के निर्माण और मजबूती के लिए आवश्यक है, बिल्कुल कैल्शियम आवश्यक है, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए बहुत ही बढ़िया पेपर आया था, मज़ा आ गया एकदम से, मुझे तो देख करके लग रहा है कि भाई आप लोगों की तो चांदी हो गई। अगला प्रश्न है, बच्चों के लिए कौन सा दूध सर्वोत्तम है? बच्चों के लिए कौन सा दूध सर्वोत्तम होता है? तो माँ का दूध, ठीक है, option number B correct answer हो जाएगा। ये प्रश्न भी मैंने आपको, मतलब एक भी प्रश्न ऐसा नहीं, दो दो तीन प्रश्नों को अगर छोड़ दें, एक दो प्रश्नों को, तो सारे प्रश्न मेरे द्वारा बताए गए model paper से हैं, आप देख लेंगे उठा करके। देखिए पचहत्तर नंबर, निम्न में से कौन प्राणिज लवण नहीं है इनमें से? प्राणिज लवण नहीं है इनमें से, बताएं। बढ़िया प्रश्न आपसे पूछा गया है, निम्न में से कौन प्राणिज लवण नहीं है? देखिए कैल्शियम, लौह तत्व, आयोडीन जो है, सॉरी ये खनिज लवण, खनिज लवण बोल रहा है। देखिए खनिज लवण की अगर बात करें तो ये कैल्शियम और आयरन यानी लौह तत्व और आयोडीन, ये खनिज लवण हैं तीनों, ठीक है। कैलोरी जो है ऊर्जा मापने की इकाई, ये प्रश्न भी मैंने आपको बताया था, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर था इसका। अगला प्रश्न छिहत्तर नंबर, एक वयस्क को वसा चाहिए कितने? एक वयस्क को कितनी वसा चाहिए? तो एक वयस्क को तीस ग्राम वसा की आवश्यकता होती है। कितने? तीस ग्राम की आवश्यकता होती है एक वयस्क को, ठीक है। लेकिन और अगर एक शारीरिक श्रम करने वाला व्यक्ति हो तो अगर कुर्सी पर बैठा है तो उसको बीस ग्राम या पच्चीस ग्राम मिल जाए तो भी चल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपसे कहे कि एक शारीरिक श्रम करने वाले व्यक्ति को तो 40 ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर आप ए लगाएंगे, ज़्यादा करेक्ट आंसर हो जाएगा 20 ग्राम प्रोटीन एक वयस्क को वसा, मतलब एक वयस्क को कितनी वसा चाहिए, 20 ग्राम वसा अगर मिलती तो भी ठीक बात है प्रतिदिन। ऑप्शन नंबर इसका ये करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, छिहत्तर नंबर, बिल्कुल छिहत्तर हो गया ना आपका, बिल्कुल। आगे देखेंगे सतहत्तर नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। निम्न ऊर्जा का स्रोत है इनमें से, निम्न ऊर्जा का स्रोत कौन सा है? Which one provide energy to our body, तो वसा जो है ये ऊर्जा दे सकती है, विटामिन और खनिज लवण ये सब नहीं देते हैं ऊर्जा, ऊर्जा वसा देती है और कार्बोहाइड्रेट देता है। एक का एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में चार कैलोरी ऊर्जा, एक ग्राम वसा में नौ कैलोरी ऊर्जा और एक ग्राम प्रोटीन में भी चार कैलोरी ऊर्जा मिलती है, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे अठहत्तर नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अमीनो, आवश्यक अमीनो अम्लों की संख्या कितनी होती है? नौ होती है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, दूध की दूध की प्रोटीन है, दूध की प्रोटीन केसीन, मैंने आपको खूब बताया था, केसीन जो है दूध में पाई जाने वाली विटामिन होती है, सॉरी प्रोटीन होती है, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अस्सी नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, गर्भावस्था जो है कितने दिनों की होती है? गर्भावस्था 280 दिनों की होती है, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, किस अवस्था से स्तन त्यज आहार प्रारंभ करते हैं? यानी तो वो स्तन त्यज आहार मतलब कि जब बच्चा मतलब कौन सी स्थिति में माँ का दूध जो है पीना थोड़ा थोड़ा बंद करना चाहिए, तो छः महीने के बाद से ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, पोषण के जनक कौन है? पोषण के जनक कौन है? पोषण के जनक है ए लेवोजियर, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, तिरासी नंबर प्रश्न है, पकाने के किस तेल में सबसे अधिक मात्रा में वसा अम्ल है? तो नारियल के तेल में, ऑप्शन नंबर इसका ए सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न चौरासी नंबर, जीवन रक्षक घोल इस अवस्था में दिया जाता है, किस अवस्था में? जीवन रक्षक घोल जो होता है निर्जलीकरण की अवस्था में दिया जाता है, ठीक है, डिहाइड्रेशन की अवस्था में, option number A correct answer होगा इसका। पोषक तत्वों की संख्या कितनी है? तो छः होती है। कौन कौन से? प्रोटीन पहला हो गया, दूसरा कार्बोहाइड्रेट, तीसरा हो गया आपका वसा, चौथा हो गया विटामिन, पांचवा हो गया खनिज लवण और छठा हो गया आपका जल। ये छह पोषक तत्व होते हैं, ध्यान रखेंगे इसको। छियासी नंबर प्रश्न है, शरीर कार्बोहाइड्रेट को इस रूप में भंडारित करता है, किस रूप में? तो ग्लाइकोजन के रूप में, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, सतासी नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। प्रश्न है, वह आ, प्रश्न क्या है, एक वर्ष एक मतलब कि एक दो वर्ष के बालक को प्रतिदिन आ, कितने ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है? तो एक दो वर्ष के बालक के लिए तेरह ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। Option number B correct answer हो जाएगा प्रतिदिन। अगला क्वेश्चन है अठासी नंबर, वह है जो शरीर को पोषण करता है, भोजन वह है जो शरीर का पोषण करता है, option number D correct answer हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है नवासी नंबर, हीमोग्लोबिन में हीम का मतलब क्या होता है? हीम का मतलब होता है लौह तत्व, आयरन, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है नब्बे नंबर, प्रश्न है, किस बिंदु पर रक्तचाप को उच्च कहा जाता है? देखिए उच्च सामान्य की अगर बात करें तो 180 मतलब मतलब कि 120 टू 100 मतलब 120 अब्लिक 180 मतलब 120 अब्लिक 80 ये जो है सामान्य रक्तचाप होता है, ठीक है। लेकिन अगर आपका 150 एक नब्बे होता है तो आपका उच्च रक्तचाप माना जाता है, इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है इक्यानबे नंबर, रक्त अल्पता रोग किस खनिज लवण की कमी से होता है? एनीमिया रोग मैंने आपको बताया था। तो एनीमिया रोग जो होता है लौह तत्व की कमी से होता है, आयरन की कमी से होता है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। देखिए वही प्रश्न घुमा करके दो तीन बार पूछ लिया गया। अगला प्रश्न, सुरक्षात्मक तत्वों की प्राप्ति के साधन है। सुरक्षात्मक तत्व यानी कि जो प्रोटेक्टिव एलिमेंट्स होते हैं उनकी अगर बात करें तो आप सभी को पता होगा विटामिन जो होते हैं वो आपके प्रोटेक्टिव सुरक्षात्मक तत्वों में आते हैं, ठीक है, विटामिन और खनिज लवण। तो यहाँ पर प्रोटीन है, सुरक्षात्मक नहीं है प्रोटीन, प्रोटीन और जल सुरक्षात्मक नहीं है, विटामिन जो है सुरक्षात्मक आहार होता है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। प्रोटीन तो ऊतकों का निर्माण करते हैं, शरीर के जो टूटे फूटे चीज़ें होती हैं, कोशिकाएं ऊतक उनकी मरम्मत करते हैं। अगला प्रश्न है, शरीर को रोगों को संघर्ष करने की शक्ति को क्या कहते हैं? इम्यूनिटी यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला चौरानबे नंबर, मिड डे मील कार्यक्रम कब शुरू किया गया? मिड डे मील कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानबे। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, पंचानबे नंबर प्रश्न देखेंगे, राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय महिला दिवस की अगर बात करें तो यहाँ पर देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस यहाँ पर पूछना चाहिए था। नेशनल वुमेन डे सेलिब्रेटेड अगर देखेंगे तो भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस की अगर बात की जाए, भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस तो तेरह फरवरी को मनाया जाता है सरोजिनी नायडू के जन्म जयंती पर, लेकिन यहाँ पर तेरह फरवरी नहीं दिया है। तो एक आठ मार्च जो है, आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, तो यही आप लगा सकते हैं, आठ मार्च को राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन छियानबे नंबर प्रश्न है, गर्भावस्था में कितनी अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता होती है? तो लगभग तीन सौ पचास कैलोरी ऊर्जा, किलो कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता अधिक होती है गर्भावस्था के दौरान। Option number A correct answer होगा। सत्तानबे नंबर प्रश्न देखेंगे, निम्न में से कौन सा विटामिन का प्रकार नहीं, ए बी सी होते हैं या विटामिन नहीं होता है? डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में वसा जमा होती है, मानव शरीर में वसा कहाँ पर जमा होती है? देखिए इन सभी में जमा होती है, यकृत में वसा, ऊतक और एपिथेलियम सभी में ऑप्शन नंबर डी लगा देंगे, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, किस प्रकार के नमक को प्रयोग के लिए संस्तुत किया जाता है? तो किस प्रकार के नमक बताएं, किस प्रकार के नमक को प्रयोग के लिए, तो देखें आयोडाइज्ड नमक को प्रयोग में लिया जाता है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न सौ नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। निम्न में से किस प्रकार, अच्छा इसमें बहुत सारे लोग सेंधा उंधा नमक भी लगा दिए होंगे। सेंधा नमक, काला नमक जो है डेली के प्रयोग के लिए नहीं होता है, एक दिन के प्रयोग के लिए। जब आप जैसे काला नमक वगैरह तो आप गन्ना के रस में मिला करके पीते हैं, सेंधा नमक जब आप व्रत व्रत रहते तो खाते हैं, तो ये ये नहीं उसके लिए। आयोडाइड जो नमक होता है वो इंपॉर्टेंट है। प्रश्न का जो पूछा पूछे जाने का जो एक प्रकार से मतलब है वो इसका था, सी ऑप्शन वाले का, ठीक है। आगे देखेंगे, लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। निम्न में से किस प्रकार के भोजन को ग्रहण करने से बचना चाहिए? देखिए जंक फूड और फास्ट फूड तो बिल्कुल इनसे खाने से ज़्यादा बचना चाहिए, ठीक है। तो अगर इन दोनों से बचना चाहिए तो प्रसंस्कृत जो फूड हैं इनसे भी बच, मतलब कि इसके ज़्यादा ज़्यादा नुकसान ये दोनों करते हैं, लेकिन ये ज़्यादा नुकसान नहीं करता, लेकिन फिर भी तो ये दोनों को आपसे बचना चाहिए, तो यानी डी ऑप्शन इसका ही लगेगा, डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से आप लोगों ने हंड्रेड क्वेश्चन को समझ लिया। तो इस तरीके से आप लोगों ने हंड्रेड ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के बारे में समझ लिया। आपकी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण थे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।